राधे राधे देखिए आजी ये कितना सुन्दर डिजाइन लेके आई हूँ काना जी के श्टॉल के लिए और इसे बनाना भी बहुत आसान है मैंने सबसे पहले इसमें 25 चेन बुनी है और 25 चेन बुनने के बाद सभी में इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा यानिके 22 डबल क्रोशिया बुने पहली रो में उसके बाद मैंने ये रिजाइन डालना शुरू किया ये पट्ती आ रही है उनके श्टॉल में और इसे अब मैं बनाना बताऊंगी जैसे हमारी ये काली उनका नंबर है अब तो जब इसमें ये दो, दो फंदे रह जाएं तो उसके बाद हमें काली लगानी है फिर और काली को इस ओरेंज उनको इसके बीच में इस तरह से लेना है और अब हमारा ओरेंज उनका नंबर आ गया तो ये दो फंदे लाश्ट में इस तरह करने से लाइनिंग बिल्कुल सही आती है इस बार हमने काली उनको बीच में लिया है और जब ये दो रहे इस तरह बना सोरी हमने इस पून को अंदर नहीं लिया अच्छा इस बार हमारी बस ये ओरेंज की एक ही पट्टी है और काली तो हमें यहीं पर आके मिलनी है तो इस बार काली उनको इसके अंदर नहीं लेंगी एक बुना और ये दूसरा फिर एक दो डबुल क्रोश्या बुनने के बाद इधर से एक करेंगे आगे इस ये होल जो है इसको एक में काउंट करेंगे तो हमारा पूरा आजाएगा और अब दो बुनने के बाद इस तरह बुना अब हम ब्लेक उनको बीच में लेंगे और इंश सोरी ओरेंज को और ब्लेक से बुनेंगे बस इसी तरह हमें बुनना है और जितने भी लंबाई बुननी है इसकी इसी तरह से बुननी है और इसके साइड में जो फुनने लगाएंगे इनको बाद में बताओ देखिए ये कानहाजी का शॉल बुन के तयार हो गया है और इस साइड में ऐसा जाल बना के ये वुल्ड लगाई है और इसी तरह से हमें इधर भी करना है इसके लिए हमें 16 चैन बुननी है और 16 चैन बनाने के बाद एक दो तीन का गैप छोड़ना है इसमें एक दो तीन फिर एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ देस आरा आरा तेरा चोदा पंड़ा सोला एक दो तीन चार अब इसको इस तरह से करते हैं इसमें भी इसी तरह से बांधनी है देखें ये इस तरह से हो गए दोनों तरफ के इधर के भी फिनिशिंग करके ऐसे ही कर देंगे बन गया का नाजी का शौल